ग्रुप के सभी आदरणीय वैद्यजन गुरुओं को और ग्रुप के सभी सदस्यों को प्रणाम। ये यहाँ पे मैं आया हुआ था जंगल में तो ये इसका पेड़ का, पौधे का नाम तो मुझे नहीं मालूम है, लेकिन ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये एक हमारे मित्र थे, उनके कोई गुरु थे जो ये दवा देते थे, जैसे धात किसी को हो, धात हो, स्वप्न दोष हो, शीघ्र पतन हो, नामर्दी आ गई हो तो उसमें ये काम हो, काम आता था। अगर लिकोरिया सफ़ेद पानी है औरतों को तो इसकी पत्तियाँ ही पीस के जो है मिश्री बराबर मात्रा में मिला के सूखी, अगर ताज़ी पत्ती अगर हो तो ताज़ी पत्ती पीस के सुबह शाम इसका खाली पेट सेवन करने से पुरानी से पुरानी लिकोरिया ख़त्म हो जाती है। ये ज़्यादातर आम के पेड़ों पे चढ़ते हैं। अब ये आम का पेड़, ये देखिए, ये आम का पेड़ है और ये एक जो है ये आम के पेड़ पे ही चढ़ा हुआ है। तो इसका जो है कंद होता है, ये नाम खाली मुझे इसका नहीं मालूम है। एक लोग देते थे, फ्री में खोद के देते थे, वो मंगलवार को खोद के देते थे और हर मंगलवार को बुलाते थे, जिसको नामर्दी की समस्या होती थी तो हर मंगलवार वो बुलाते थे और वो ये कहते थे कि ये किसी को बताना नहीं तो दवा काम नहीं करती। लेकिन मैं ये सब चीज़ नहीं मानता हूँ। अब आज दिखा है तो क्योंकि ज्ञान जो है बांटने से बढ़ता है। ये तो ज्ञान छुपाने की बात होती है कि ये दवा नहीं सूट करती है, काम नहीं करती, बताने पे ऐसा कुछ नहीं होता है। हाँ, ऐसे इंसान को नहीं बताना चाहिए जो धंधा करने लगे इसका, क्योंकि वो फ्री में ही देते थे लोगों को। अब कुछ लोग ज्ञान पा जाते हैं तो पैसे मुँह मांगे लेने लगते हैं। तो ये जो है वो मंगल, वो हमारे मित्र जो है वो इस दुनिया में भी नहीं रहे जिन्होंने बताया था, लेकिन अब पौधा ये दिख गया तो इसका कंद जो है मंगलवार को खोदा जाता है, बड़ी-बड़ी निकलती हैं, जब पुराना पेड़ होता है तो निकलता है। इसको मंगलवार को खोद कर इतने इतने बड़े टुकड़े, मतलब पाँच से दस पंद्रह ग्राम की मात्रा में लेकर बीस ग्राम की मात्रा में, और सुबह खाली पेट और शाम को खाली पेट हल्के से मिश्री मिला के इसको पीसा जाता है। सिलबट्टे पे या खरल में खूब पीसा जाता है और ताज़ा हो तो अच्छा है। हर मंगलवार मंगलवार आप खोद खोद के लाते रहें, एक हफ्ता चलेगा। इसको पीस के एकदम लासे जैसा होता है ये। इसको पीस के चालीस दिन तक सेवन किया जाता है। चालीस दिन में वीर जिनका एकदम पानी हो चुका है, नपुंसकता आ गई है, वो देते थे, बहुत से लोग ठीक हुए हैं। लेकिन इसमें परहेज़ ये होता है कि चालीस दिन तक नारी से दूर रहना है, ब्रह्मचर्य का पालन करना है, चावल नहीं खाना है, खट्टा तला भुना और दूध नहीं पीना है, इसमें शर्त यही होती है। तो ये जिसके भी क्षेत्र में हो तो ये लाभ उठा सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन ये औषधि है। धन्यवाद।